Hello and welcome to gradeupstudy.com, तो स्वागत है आपका आज के इस मिशिन वर्दी की English की Class No.17 में और अगर आप हिमाचल परदेश पुलीस कॉंस्टेवल, फोरेस्ट गार्ड, समिस्पेक्टर, HPPSC के अंदर जितने वे एक्जाम आते हैं, चाहे वो HRTC conductor का ही क्यों ना हो, तब भी आप हमारे इस सीरिज को आप पोलो कर सकते हैं, तो आज हम आपके साथ कुछ लेके आए हैं, questions जो कि हम आपके साथ में words पूछ जाते हैं, जिनका synonym आपने बताना होता है, select the most appropriate synonym, तो पहला जो word है, वो आपके सामने है visible, यह को visible का मतलब होता स्पस्ट, जिसे आप स्पस्ट रूप से देख सकते हैं, अगर हम बात करें secret, तो secret नहीं होगा, secret अगर हमने कोई भी जीज रखी हुए ना, तो उसको हम देखी नहीं सकते, hidden, अगर हम अपने smartphone में किसी भी file को hidden कर दे, तो कोई भी इंसान उसको नहीं देख सकता, तो यह तो इसके मतलब opposite होगे, अन्टोनीम होगे, अगर हम बात करें vague, तो vague का मतलब भी क्या होता है, aspasht ठीक है, क्या होता है, aspasht, तो यह भी इसका एक antonium है, लेकिन यहाँ पर जो apparent है, apparent का मतलब भी क्या होता है, aspasht होता है, क्या होता है, aspasht होता है, तो option number B is the correct answer, तो visible का synonym यहाँ पर क्या बन जाएगा, तो option number B यानिकी apparent बन जाएगा, आगे बढ़ेंगे, तो select the most appropriate option to fill in the blank, यहाँ पर आपको देखना है, कि इन चारों में से कौन सा option सही होगा, ठेक है, आपको सबसे पहले, sentence का meaning जाना है, कि यहाँ पर कौन सा जो word है, वो यहाँ पर fill हो सकता है, तो question क्या है, a dash mind rarely meets a dead end, it continues the search for the answers, देखो, यहाँ पर बात की जा रही है, कि एक ऐसा mind, अब यहाँ पर आपको mind के लिए एक adjective word use करना है, अगर मैं यहाँ पर curious लिखूँ, ठीक है, curious यानि कि, जो हमेशा उत्सुक रहता है, क्या रहता है, उत्सुक, ठीक है, जो mind हमेशा उत्सुक रहता है, ठीक है, तो उत्सुक mind कभ पर जो जानने की क्या होता है उथ सुक्ता होती है तो यहां पर option number C जानने के यहाँ पर आपको error find out करना है ठीक है तो question क्या है she left hers umbrella of the office देखो अगर आप हमारे English की course में है ठीक है अगर आप हमारे English की course में हो तो वहाँ पर मैं आपको बताया था एक possessive adjective क्या बताया था? possessive adjective जो की possession को बताता है possession देखो possession में अगर हम बात करें hairs की ठीक है तो वहाँ पर her word use होता है hairs नहीं होता ठीक है वहाँ पर her word use होता है तो यहाँ पर क्या होना था? her होना था she left her umbrella तो option number based the correct answer यहाँ पर क्या होना था? her होना था तो option number based the correct answer आगे बढ़ेंगे next ही आपके पास वन वर्ड सब्स्टिटूशन काफी असान सा वर्ड है सुरी काफी असान सा आपके पास सा सेंटेंस है ठेक है तो question क्या है A person who knows everything एक ऐसा इंसान जो कि सब कुछ जानता हो सर्वग्यानी उसको हम क्या बोलेंगे Omniscient बोलेंगे क्या बोलेंगे Omniscient बोलेंगे ठेक है नेव की बात करें तो नेव का मतलब होता है गवार क्या होता है गवार Omniscient का मतलब होता है जो कि सब कुछ जानता हो सर्वग्यानी ठेक है और Intelligent और Omnipresent देखो Intelligent आपको पता है ठेक है होश्यार और omnipresent का मतलब होता है एक ऐसा इंसान या फिर एक ऐसी चीज जो कि सभी जगह पर क्या है present है क्या है present है तो यहाँ पर बात की गई है कि ए person who knows everything जो कि सब कुछ जानता हो तो उसको हम बोलेंगे omniscient यानि कि option number b is the correct answer ठीक है आगे बढ़ेंगे next आपके पास the following sentence has been split into four segments आपको यहाँ पर grammatical error बताना है कि किस वाले पार्ट में error है देखो काफी असान सा एक sentence आपके सामने है और अगर आपको narration topic अच्छे से आता है तो यह जो आपके पास question है न grammatical error का यह narration topic से ही बना हुआ है देखो narration में आप दो type के sentence बढ़ते थे direct tense और indirect या फिर direct speech और indirect speech direct में आपने एक सीच पड़ी होगी sad आपने sad भी पड़ी हुई है और sad to भी पड़ी हुई है और जब भी हम sad to को indirect speech में change करते हैं तो वो हमेशा told में change हो जाता है तोल्क के साथ कभी भी टू का प्रेयोग नहीं किया जाता यह को दियार रहना है कि टोल्क के साथ कभी भी तू का प्रेयोग नहीं किया जाता और indirect speech की यह पहचान होती है कि यहाँ पर आप अपनी speech को लिख सकते है तो यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है मोहन टोल्ड टू सागर तो यह आपके पास एक इंडिरेक्ट स्पीच है और पहली बात तो यह है कि इंडिरेक्ट स्पीच में टोल्ड के साथ कभी भी टू का प्रयोग नहीं किये जाता तो यहाँ पर option number C is the correct answer होना था क्योंकि यहाँ पर तू का प्रयोग नहीं होना था तो इस concept को आपने ध्यान में रखना है आगे बढ़ेंगे बताएंगे एक ऐसा इंसान एक ऐसा परसन जो की company के financial records को examine करता है ठीक है examine करता है तो conductor तो नहीं होगा भई ठीक है author भी नहीं होगा यहाँ पर लेखने का काम है नहीं ठीक है auditor का काम देखते हैं और instructor का काम instruct करना होता है तो यह भी नहीं होगा auditor is the correct answer auditor मतलब जो की लेखा जो खा रखता है, ठीक है, ओडिटर मतलब जो ओडिट करता है, ओडिट मतलब देखता है कि कितना खर्चा हुआ है, कितना नहीं हुआ है, उसको एक्जामिन करता है कि जो ऐसा हमने इंवेस्ट किया, क्या वो सही तरीके से इंवेस्ट हुआ या फिर बीच में घपला हो गया, इस कारण से सेंटर और स्टेट गवर्मेंट अपने अपने ओडिटर भी बिठाती है, और आपको पता है कि ओडिटर की भरती भी होती है, होती है ना, चलिए, तो यहाँ पर option number C is the correct answer, आगे बढ़े select the most appropriate options to fill in the blank, the doctor dash her to stop eating fried food, जैसे कि मुझे अभी डोक्टर ने बोला हुआ है, कि तुम्हें fried food नहीं खाने है, ठीक है, क्योंकि मुझे अभी काफी दिनों से खांसी की दिक्कत थी, पहले करोना भी था, और अभी खांसी की दिक्कत है, जो कि जा ही नहीं रही है, तो मुझे डोक्टर ने advise किया है, ठीक है, मुझे डोक्टर ने advise किया है कि कोई भी fried food नहीं खाने है, ठीक है, और चावर भी नहीं खाने है, ठीक है, और कोई भी खटी चीज़ नहीं खाने है, तो ये मुझे डोक्टर ने क्या किया है, advise किया है, तो option number A is the correct answer, तो कई एक बार क्या हो जाता है कि वीडियो बनाते समय खांसी हो जाती है ठीक है तो इसी लिए live करना तो possible है नहीं ठीक है पहली बात यह है कि signal नहीं है यहां पर live आने वाले ठीक है तो दूसरी बात यह है कि continuously बोलना तो वो भी possible नहीं हो पाता है अब क्योंकि खांसी बड़ी जबरदस लगी हुई तो यहां पर the doctor advised होगा, ठीक है तो option number A is the correct answer, आगे बढ़ेंगे, next आपके पास select the most appropriate option, अच्छा जी, यहां पर आपको इस जगह पर और क्या आ सकता है, ठीक है, यहां पर इस जगह पर क्या आना था, तो वो आपने बताना है, ठीक है, तो question क्या है, you need to get the cholesterol from out of your system, यहां पर ग out में, देखो अगर हमने cholesterol को अपने system से बहार निकालना है, तो मुझे लगता है कि यहां पर from की जरूरत नहीं है, यहां पर from की हमें need बिलकुल नहीं है, तो यहां पर हम out of your system का ही use करेंगे, यहां पर हम from को हटा देंगे, तो option number A is the correct answer, यहां पर हम from को नहीं लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे, simple out of your system याने की option number A is the correct answer, ठीक है, क्योंकि यहां पर हमें from लगाने के जरूरत नहीं है, हमें क्या करना है, हमें अपने अंदर जो श्रीर के अंदर है, जो cholesterol है, उसको बहार निकालना है, तो cholesterol out of your system, cholesterol from out of your system, तो from यहां पर सही नहीं लग रहा है, तो option number A is the correct answer, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ेंगे, next है आपके पास, select the most appropriate option to fill in the blank, तो question क्या है, a dialogue is a dash between two or more people, ठीक है, तो जो dialogue होता है, वो क्या होता है, conversation होती है, commission होती है, convertible होता है, या फिर conversion होती है, देखो, dialogue एक conversation होती है, between two or more people, ठीक है, अगर मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो आप एक single इंसान भी हो सकते हैं, और आप single या फिर दो, या फिर दो से अधिक इंसान भी हो सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं, dialogue, तो dialogue क्या है, एक conversation है, between two or more people, तो option number A is the correct answer, देखो, काफी आसान प्रशन है, लेकिन यह है, कि अगर को अच्छे तरीके से tackle कर सकता है, basically वो English को अच्छे तरीके से tackle कर सकता है, ठीक है, तो इसका आपने ध्यान देना है, देखो, सबसे पहली बात, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, आपको हमेशे ध्यान रखना है, कि अगर examiner आपके question paper में English डाल रहा है, तो उसका, इसके पी आगे जो बैठा हुआ इंसान, क्या वो English की basic knowledge रखता है, ठीक है, तो आपको भी उसी तरीके से preparation करनी है, चाहे वो English हो, चाहे वो Hindi ही क्यों ना हो, ठीक है, और अगर आप teachers याने की TGT commission मगारा JVT commission की त्यारी कर रहे हैं, तो वहाँ पर examiner की thinking ये होती है, कि मुझे ये check कर आगे जाके उसने वही subject पढ़ाना होता है, ठीक है, तो हमेशा आपको ये ध्यान एकना है कि आपके exam में English या फिर Hindi का या फिर उस subject का role क्या है, तो उसके according आपको त्यारी करनी है, इतना deep में भी नहीं जाना है, ठीक है, तो ऐसे simple simple से आपको knowledge होनी चाहिए, ठीक है, अगर अगर इतनी knowledge भी अगर आपके अंदर है, तो exam आप cry कर सकती हो, बड़ी असानी से, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, तो option number A is the correct answer, आगे देखिए, select the incorrectly spelled word, अब यहाँ पर आपको दाना है कि कौन सी spelling गलत लिखी होई है, ठीक है, तो अगर आपको पता होगा कि anniversary में development आता है, य पर में, और वहाँ पर हम first जाते हैं, ठीक है, तो इसी चीज़ को हम बोलते है, simple knowledge आपको होने चाहिए, तो anniversary की spelling क्या है, A double N होगा, बाकी same है, ठीक है, तो option number A is the correct answer, आगे बढ़ेंगे, select the most appropriate meaning of the given idiom, तो idiom क्या है, simple सा idiom है, to breath once last, simple सा है, ठीक है, यहीं से clear हो रहा है कि, अंतिम सांस की बात की जा रही है, और अगर कोई इंसान अंतिम सांस ले रहा है, इसका मतलब कि वो अभी जाने वाला है, यानि कि to die, option number 4 is the correct answer, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ेंगे, next है आपके पास select the incorrectly spelled word, अब यहाँ पर देखो, सभी के सभी जो word आपके साम में लिखे dictionary, voluntary, देखो यहाँ पर अगर हम बात करें dictionary की, तो d, i, c, t, i, o, n, a, r, y होगा, यहाँ पर गड़बड़ी क्या है, e, r, y लिखा हुआ है, तो यहाँ पर e आपने replace करना है कि इसके साथ में, a के साथ में, तो option number, c is the correct answer, कितना normal सा यह word लिखा हुआ था, आगे बढ़ेंगे चलिए, next है, आपके पास, the following sentence has been split into four segments, हाँ, आपको यहाँ पर भी grammatical error बताना है, देखो काफी असान है यह, ठीक है, बस यह है कि यह एक concept है, जो कि मैं आपको आज पढ़ा दूगा, concept क्या है इसके बीचे, देखो, सबसे पहली बात यह है, कि नेदर के साथ हमेशा नोर क परयोग होता है, अगर किसी भी sentence में नेदर लिखा हुआ है, तो आगे नोर होना ही चाहिए, सबसे पहले आपको यह देखना है, अगर नेदर के साथ नोर नहीं है, तो वहाँ पर गड़बड़ी है, अब यहाँ पर नेदर के साथ नोर भी लिखा हुआ है, चलोड़ी, और आगे नोर के बाद भी नाउन लिखा हुआ है, जो कि प्लूरल है, अब यहाँ पर हमारा माइंड चकरा जाता है, कि सर नेदर के आगे singular noun है, और नोर के आगे plural noun है, तो यहाँ पर जो हम helping verb का use करेंगे, वो कोन सी करेंगे, singular करेंगे, या फिर plural करेंगे, अब यहीं पर ह हमारा जो concept है, वो काम में आता है, concept क्या है, कि जब भी नेदर के आगे कोई noun होगा, और नोर के आगे कोई noun होगा, और जो आगे हम helping verb का प्रियोग करेंगे, वो उसी noun को देखते हुए करेंगे, जो की नोर के बाद लगा हुआ होगा, जो की नोर के बाद लगा हुआ होगा, अगर नोर के बाद plural noun लगा हुआ है, तो आगे आपको helping verb भी plural लिखनी है, अगर नोर के बाद singular noun लिखा हुआ है, तो आगे आपको helping verb भी singular लिखनी है, बाकी नेदर के आगे चाहे singular हो, चाहे plural हो, हमें फर्क नहीं पड़ता, हमने दे वर्पिंग वर्ब है वो भी आपको प्लूरल लिखनी है तो यहां पर वोज लिखा हूँ है यहीं पर ही गड़बड़ी है वोज की जगह पे वर का प्रयोग होना था क्योंकि हमने नूर के अकोर्डिंग चलना है तो इस कंसेप्ट को आपने ध्यान में रखना है तो इंप्ल अगर हम अपनी बाइक चलाते हैं काफी रफ्तार से आपने 150 क्रोज कर दिया आपने 100 क्रोज कर दी तो यह जो स्पीड है ना यह आपके लिए क्या सिद्ध हो सकती है घातक सिद्ध हो सकती है घातक मतलब जो कि आपको घात पहुंचाए घात मतलब आपको नुक्सान पहुंचाए नुक्सान मतलब डैथ भी हो सकती है ठीक है तो ऐसी चीज जो कि लीड करती है आपको घात करने में नुक्सान करने में यानि कि उपर पहुं इस चीज को हम बोलेंगे फेटल और इसका अर्थ क्या होता है घातक होता है अगर कोई चीज हमारे लिए घातक है ठीक है घातक मतलब वो हमें नुकसान पहुंचाएगी यानि की डेथ तक भी पहुंचा सकती है तो ओप्षिन नमबर C is the correct answer आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आपके पास select the most appropriate antonym तो antonym आपको बताना है विटल विटल का मतलब क्या होता है देखो विटल एक वर्ड ऐसा है काफी कम बच्चों ने सुना होगा तो विटल का मतलब होता है अत्यधिक अत्यधिक नहीं बोलेंगे हम बोलेंगे मतलब अतियवश्यक क्या बोलें यानि कि important है हमारे लिए ठीक है simple मान के जलो important विटल और important एक ही बात है तो आपको अभी इसके according यहाँ पर antonym लगाना है तो यहाँ पर जो option number 2 होगा trivial प्रिवियल का मतलब होता है मामूली क्या होता है मामूली एक चीज हमारे लिए important है एक चीज हमारे लिए मामूली है तो option number 2 is the correct answer जिसका मतलब होता है मामूली यानि कि यह विटल का antonym है तो option number B is the correct answer ठीक है आगे बढ़ेंगे next आपके पास का काफी आसान सा word है threat, threat का मतलब क्या होता है खत्रा, क्या होता है खत्रा, तो खत्रे के लिए देखू आप कौन सा word यूज कर सकते हैं, suggestion यूज कर सकते हैं, proof यूज कर सकते हैं, attention यूज कर सकते हैं या फिर risk यूज करेंगे तो आप सभी को बता है, risk का मतलब भी क्या होता है अगर आप किसी भी चीज में रिस्क ले रहे हैं, मतलब कि क्या है वहाँ पर, वहाँ पर खत्रा है, क्या है, खत्रा है, तो threat का synonym हो जाएगा option number 4 याने की रिस्क, ठीक है, तो ये 16 questions ने discuss किये English के, तो I hope आज की जो वीडियो है, ये काफी helpful आपके रही होगी, ठीक है, एक दो concept आपने जरूर सीके होगे, ठीक है, बाकि डरने की कोई बात नहीं है, simple knowledge आपको होने जाएए, और सबसे बड़ी बात कि vocab को अपने daily routine में add करना, मतलब शुरू कर दो, अगर vocab जैसे सूबह उठके अखवार बढ़ते हैं न, वैसे आपको थोड़ी थोड़ी करके vocab पढ करना, शुरू कर देनी है, और यही आपको English में number दिलाएगी extra, बाकि English grammar एक अलग चीज है, लेकिन vocab भी एक अलग चीज है, ठीक है, अगर fill in the blanks है न, fill in the blanks, तो वहाँ पर भी आपकी vocab काम में आती है, क्योंकि कई कबार ऐसे word होते हैं, जो कि, अगर meaning आपको पता होगा न, तब जाके आप उसको वहाँ पर fill कर सकते हैं, ठीक है, तो vocab को अपनी daily routine में add on कर दो, तब जाके काम बनेएगा, बाकि अगर हम बात करें अपने courses की, तो English का course हमने already launch कर दिया है, यहाँ पर सुभे उठके सबसे पहले vocab का घूट पिलाया जाता है, vocab का घूट पिलाया जाता है, हर रोज सुभे 8 बजे, sorry 7 बजे, ठीक है, यह चीज है इसमें खासियत, बाकि यहाँ पर English grammar हमने already खतम कर दी है, जहाँ पर आपको recording classes मिलेंगी, ठीक है, बाकि हम revision करते रहते हैं बीच बीच में, ठीक है, बस इतना है कि आपकी English को next level तक course आपके लिए sufficient है, बाकि यतनी भी हमारे यहाँ पर classes रहेंगी, चाहिए वो vocab की हो, चाहिए वो English grammar की हो, उन सभी का आपको जो notes है, class notes, ठीक है, वो भी आपको provide करवाई जाते हैं, ताकि बाद में आप उसको revise कर सके, और रही बात सबसे बड़ी कि यहाँ पर इसकी जो validity ह है, वो हमने 6 महीने से change कर दी है, एक साल, 1 year, ठीक है, तो यह भी आपने ध्यान में रखने हैं, बाकि रही बात इसकी प्राइज की, तो 6 double 90's का प्राइज है, ठीक है, तो आप इस course में enrollment ले सकते हैं, बाकि अगर आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे हैं, सिर्फ J.O.I.T. को छ होते हैं, ठीक है, तो अगर आप हिमाचल परदेश, पुलीस को उस्टेवल एक्जाम, पटवारे एक्जाम, फोरेस्ट गार्ड का एक्जाम, जेल वोर्डन का एक्जाम, इसके इलावा जितने भी एक्जाम होते हैं, जिसमें आपकी English, Hindi, GK, GK में आपकी जो पॉल्टी हो तो ये सभी जो है, वो इस कोर्स में हम कंप्लेट करवाते हैं, चिक है, और सही तरीके से बिल्कुल एक से लेके जड़ तक, चिक है, और जिससे कि ये होगा कि आपके आने वाले जितने भी एक्जाम हैं, वहाँ पर आपको हेल्प मिलेगी, और वो एक्जाम आपके डेफि जड़ा ही नहीं होगा, अगर पैदा बाइचंस हो भी जाए, तो सेटरेडे संडे को उन डाउट्स को खतम करने के लिए हमने रखे हुए हैं, ठीक है, तो जड़ा जनकारी अगर आपको चाहिए, तो आप हमारे इस नंबर पर वाट्सेप कर सकते हैं, या फिर आप डिरेक करना चाहते हैं, HRTC Conductor की या फिर आपने पहले प्रपेशन की हुई है, और अभी आप फाइनल टच देना चाहते हैं, ठीक है, तो आप इस कोर्स में इन्रोल्मेंट ले सकते हैं, ठीक है, सारे सब्जेक्ट इसमें हमने अलड़ी कवर कर दिये हैं, और अगर आपने पहले त्यारी कर ली है, या फिर करना चाहते हैं, तो आपके पास दो महिने का समय है, आप इसमें अच्छे तरीके से प्रपेशन कर सकते हैं, ठीक है, चलिए, मिलेंगे फिर नेक्स वीडियो में तब तक है लिए, जाहिंद, जाहिंद, जाहिंद,